मीठा और मसाला आज बचे हुए चावलों के साथ कुछ मीठा बनाएंगे यह पांची मिनिट में बनके तयार होने वाली रेसिपी है बहुत कम समय में इतनी स्वाधिस्ट रेसिपी कैसे बनती है आएए देखते है यह मैंने दो कप दूद लिया है इसको बॉयल करेंगे डालेंगे एक टेबल स्पून कंडेंस मिल्क इसकी जगह पर आप दो टेबल स्पून पाउडर मिल्क भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स आप मेरी चैनल पर नए है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें डालेंगे दो टेबल स्पून चीनी यह आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एड़ेस्ट कर लें डालेंगे केसर के धागे दो तिन मिनिट अच्छा उबाल लेंगे अब डालेंगे इसमें लेफ्ट ओवर राइस इस खीर को परफेक्ट बनाने के लिए दूद और चीनी को अच्छे से उबालें उसके बाद ही चावल डालें इससे चावल मशी नहीं होंगे खीले खीले रहेंगे दो ती नुबाले और आने देंगे यह बहुत ईजी खीर है बैसे लिए बिगनर्स के लिए और बैचलर्स के लिए डालेंगे इलाइची और देखिए फ्रेंड्स बातों ही बातों में इमारी खीर भी तयार हो गई तयार खीर पर डालेंगे थोड़े बादाम पिस्ता थोड़ी सी डालेंगे केसर आपकी जो इच्छा हो आप काजू बादाम कुछ भी डाल सकते हैं रेसिपी को ट्राइ करें और अपने फीडबेक मुझे जरूर से दें कि बादाम प्रचा मुझे जरूर में कि सी जरूरी जरूरी नहींड़र हो एचल वक्रेंगे पर आपकी जरूर जरूर बादाम झाल झाल